Hello and welcome to TechInfoYT. तो previous video में हमने यहाँ पर .env file और node 1 को देखा था, जिसकी मदद से हमने यहाँ पर कुछ changes भी किये थे file में और वो successfully reflect भी हो रहे थे हमारे server.js की file में. तो अब हमको क्या करना है? यहाँ पर mongodb का connection यहाँ पर establish करना है. तो आपको क्या करना है? यहाँ पर आप directly server.js की file में भी कर सकते हैं, लेकिन एक better approach है कि आप MVC pattern को follow करें. तो यहाँ पर हम क्या करेंगे? server.js की file में एक new folder create करेंगे, जिसका नाम आप रखेंगे config. तो इसमें क्या होगा? सारी configuration से related files हम यहाँ पर add करेंगे. तो यहाँ पर आपने लिखा config और इसके अंदर हम क्या करेंगे? एक new file बनाएंगे config के नाम से config.js और यहाँ पर हम क्या करेंगे? mongodb का connection create करेंगे. तो mongos हमारे पास already installed है, जैसा कि आप package.json के file में देख सकते हैं, हमने mongos को install किया था, तो हमको अलग से mongodb को install करने की जरूरत नहीं है. हम directly mongos की मदद से यहाँ पर connection establish कर सकते हैं. यहाँ पर आपको लिखना is const mongos equal to require of mongos. यहाँ पर हमने mongos को initialize कर दिया mongos के variable में. और यहाँ पर आप क्या कर सकते है, colors module का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यहाँ पर मैं लिखा colors, और हाँ, पिछले video में हमने .env file में यहाँ पर port और mongos urae भी दिया था, तो I hope आपको याद होंगा, नहीं होंगा, तो यहाँ पर सिर्फ आपके recap के लिए हाँ पर बता रहा हूँ. और server.js की file में भी मैं थोड़ी दिर में changes करके बता दूँगा, क्योंकि हमने colors model को import किया, लेकिन उसको अभी तक use नहीं किया, तो भी मैं आपको बता दूँगा. तो आपको क्या करना है, यहाँ पर एक function create करना है, तो आप क्या करना है, यहाँ पर constant बनाए, const, और इसका नाम रख सकते हैं, connectDB, यह पिर आगर आपको जो भी suitable नाम लगे, आप उसका रख सकते हैं, तो यह क्या है, एक arrow function है, तो अब हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर promises की connection से पहले async क्लिख ले, तो asynchronously यहाँ पर हमारा data जाए, यहाँ पर catch होगा, तो async हो गया, अब हमको क्या करना है, यहाँ पर try catch block का इस्तेमाल करना है, क्यों, क्योंकि देखिए, जब भी connection हम establish करेंगे, तो हो सकता है, हमारे पास connection success हो, या फिर हमारे पास error show हो, तो हम करेंगे, await करेंगे, await क्यों कर रहा है, क्योंकि हमारे पास async function, ठीक है, अगर async function नहीं है, तो await की हमको ज़रुरत नहीं है, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर mongoose का इस्तेमाल करेंगे, तो mongoose, और इसके अंदर हमारे पास एक method होता है, connect का, तो mongoose.connect, और इसके अंदर हम को क्या करना है एक variable हम उपर पहले सबसे पहले define कर देंगे url का url का हमने एक variable बनाया तो मैं इसको नाम भी दे देता हूँ const url और इसके अंदर हम क्या करेंगे process variable के अंदर से यानि के .env file में हमने जो mongo uri बनाया था तो इसके अंदर हम उसको store करा देंगे तो process.env.mongo underscore uri यह हमने इस url में store करा दिया अब हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर simply url लिख सकते हैं और उसके बाद में आपको कुछ यहाँ पर key value pairs पास कराने पड़ते हैं इसमें हमारे पास आता है सबसे पहले use unified topology इसको आपको करना है true तो देखिए console पर हम क्या होता है कुछ warnings मिलती है तो वह warnings हमको ना मिले इसलिए हम क्या करते हैं यहाँ पर इन parameters का यहाँ पर use करते हैं तो इसके बाद में हमारे पास है use new url parser अब यह errors क्यू generate होते हैं mongodb और mongos जो है दोनों अलग है mongos जो है mongodb को अच्छी तरीके से यूज करता है इसलिए कुछ warnings वहाँ पर मिलते हैं दोनों की जो है क्या कहेंगे से हम conflict की वज़े से तो उसको overcome करने के लिए हमको यहाँ पर कुछ parameters पास कराने पड़ते हैं use new url parser इसको भी आप कर दे true और in the end हमारे पास है use create index इसको भी आप कर दे true तो console पर आपको कोई भी यहाँ पर warnings या फिर errors नहीं मिलेंगे इतना हो गया आप देखिए यहाँ पर मैं क्या करता हूँ इसको प्रिंट करा देता हूँ और हम क्या करेंगे back tick कर स्तेमाल करेंगे तो यहाँ पर tab के ऊपर जो है और escape के नीचे आपको इसका button मिल जाएगा back tick I hope आपको back tick पता होगा तो इसमें हम क्या करेंगे यहाँ पर इसको print करा देंगे तो क्या print कराते है हम यहाँ पर message print करा देंगे mondodb database connected और साथców हम क्या करेंगे यहाँ पर डॉठ का استعمال कर सकते हैंगे यहाँ पर colors का सयान हो जाएगा और यहाँ पर उसका जो text है अंदर का वो white में नज़र आएगा हमको और मैं क्या करता हूँ यहाँ पर देखिए host का नाम भी print करा देता हूँ तो आपको क्या करना है dollar और curly braces तो यहाँ पर template string इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ पर आपको लिखना है mongoose, यहाँ पर लिखना है con, con क्या है देखिए यहाँ हमरा connection है और यहाँ पर हम dot लगाएंगे और उसके बाद मिली लिखेंगे connection और connection का जो host है हम यहाँ पर उसको print करा देंगे और यह connection है, connection.host, यह हो गया, अब दीगे, second cases में हमारे पास क्या है, error हमको मिल सकता है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर simply console पे इसको print करा देंगे, तो यहाँ पर भी backtick पे इस्तिमाल करेंगे, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, error, और उसके बाद में template string, यहाँ पर हम क्या करेंगे, print करा देंगे, error, यह error है हमारे पास, और उसके अंदर हमको मिलता है message, यह हम उसको print करा देंगे, और यहाँ पर हम क्या कर देंगे, इस console को rate कर देंगे, या फिर मैं क्या करता हूँ, इसको जो है, bg red कर देता हूँ, I think bg red सही रहेंगा, bg red, और अंदर का text जो रहेंगा, वो white कर देंगे, इतना लिख्या आप क्या करें, इसको save कर ले, save करने के बाद आपको क्या करना है, अब जाना है, server.js की file, और सबसे पहले आपको क्या करना और यहाँ पर आपको क्या करना है, इसका path देना है, .slash config का folder, इसके अंदर हमारे पास है config की file, तो .js लिखने के आपको ज़रूरत नहीं है, और साथी मैं आपको क्या करना है, .env को भी यहाँ पर require करना है, तो हम क्या करेंगे, ऊपर क्या करेंगे, यहाँ पर import कर देंगे const.env is equals to require of .env, यह .env भी यहाँ पर import हो चुका है, अब हमको क्या करना है, सबसे पहले देखिए, यहाँ पर इस morgan के बाद में, config करना है, .env को पहले है, .env को पहले है, तो .env को config करेंगे, यहाँ पर आपको लिखना है .env.config, और इसके बाद में ही हम यहाँ यहाँ establish कर सकते है, यहाँ पर लिखना है connection, यहाँ पर MongoDB, फुल्टा लिख लिए है, यहाँ पर अपने साफ से comment लिख सकते है, और simply हमको क्या करना है, यहाँ पर connect DB को जो है, यहाँ पर call करना है, connect DB as a function, और हम क्या करेंगे, देखिए, यहाँ पर हमारे पास console है, तो इसको भी मैं करता हूँ यहाँ से, फिर move कर देता हूँ, देखिए, यहाँ पर back-tick कर स्टेमाल करेंगे, और देखिए, यहाँ पर port है, मैं यहाँ एक additional variable create करता हूँ, of con port is equal to process.env.port, तो यह port हमारे पास अब आ रहेंगा, यहाँ पर .env package से, यहाँ पर मैंने लिखा port, यहाँ पर और लिख रहे हैं, port 8080, अगर .env file से इसको port नहीं मिला, तो यह port 8080 पर run करेंगा, यहाँ पर 8080 के बतले हैं, यहाँ पर port को provide कर देता हूँ, यह वाला port हम यहाँ पर add किया, और हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर console.log में यहाँ पर template string यानि के backtick कर इस्तेमाल कर रहे हैं, यह भी file यहाँ पर, और यहाँ पर हम लिखेंगे server running on, यहाँ पर हम करते हैं, process.env.node.env, अब यह क्यों लिख रहे हैं, देखें, हमने यहाँ पर एक variable बनाया था, node environment का, तो अभी हमारे पर environment का है, development का है, जैसे production में जाएंगे, तो हम इसको production कर देंगे, तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं, आगे mode भी तो यहाँ पर specify रहे हैंगा, तो आपको समझ में आएंगा, ठीक है, और उसके बाद में, यहाँ पर लिख लेंगे on port number, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, फिर से जए template training का इस्तेमाल करेंगे, और यहाँ पर हम लिख लेंगे process.en b.port, और इसके बाद में आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर कॉमा लगा के, बीजी इसको कर सकते हैं, कुछ भी जैसे कि मैं यहाँ पर yellow तो by default रता है, हम इसको कर देंगे, कोई new color है कैसमें, magenta कर देते हैं, magenta, फिर इसके बाद में dot लगाए, और इसको आप white कर लें, और I think colors हमने import किया था, double-double import हो जाता है कभी-कभी, एक बाद चेक कर लें, और यहाँ से remove कर लें, इतना काफी I think, अब इसको आप क्या करें, save कर लें, तो सब कुछ सही रहा तो हमको console पे, MongoDB का भी message आएंगा, कि connect it successfully है, वरना अगर error रहता है, तो error भी हमको यहाँ पर show हो तो देखिए हमारे पास error है, यहाँ पर कै connect db is not a function, अब यह क्यों error आया है हमको, I think हमने यहाँ पर इसको export नहीं किया होगा, तो बिल्कुल यहाँ पर देखिए हमने इसको define तो किया है, लेकिन export नहीं किया, तो हम क्या करते हैं, नीचे इसको export कर देते, module.exports, make sure spelling का आप दियान रखें, और function करना जो के connect db, इतना लिख के आप save कर लें, तो दिखिए हमारे पास एक और error है, यहाँ पर bgmagenta.y, तो I think हम, okay, तो हमने यहाँ पर क्या किया, column दे दिया है, तो comma नहीं आपको क्या करना है, यहाँ पर dot देना है, तो dot यहाँ पर रहेंगा, dot bgmagenta.y, और इतना लिख के आप save कर लें, सब को सही रहा है, तो हमको जहें यहाँ पर colors में जाएंगे, तो देखिए, successfully यहाँ पर आ रहा है, server running on development mode, on port 8080, मैं उपर कर दो के थोड़ा, ठीक है, और यहाँ पर देखिए, mongodb database connected, और हमारे cluster का यहाँ पर आ रहा है, अगर local होता तो ह यहाँ पर हमारे पास रहता, local host, क्यूंकि अभी हमारे पास atlas connected है, तो यहाँ पर हमारे पास cloud का cluster यहाँ पर show कर रहा है, और I think हमारे पास database में कुछ तो भी create होना चाहिए, क्यूंकि .env file में आकर आप रूपिस करेंगे, यहाँ पर database का नाम test है, तो test database तो create होना चाहिए, यहाँ पर रिलोट कर देता हूँ, अच्छा, नहीं हुआ, क्यूंकि अच्छा, हाँ, फिल्कुल क्यूं नहीं होगा, यहाँ पर कोई database create नहीं हुआ, क्यूंकि हमारे पास अभी collection नहीं है, collection add होगा, तभी database यहाँ पर show होगा, तो दिखिए, आप क्या करें, इसको भी यहा पड़ेंगा, pizza shop, तो आप इस database का नाम change कर ले, pizza shop, और इसको आप क्या करें, save करें, और make sure, जब भी आप .env file में changes करें, तो server को restart करें, क्योंकि यह automatic में detect नहीं करता, यह बात का आपको खास तिहान रखना है, इसको आप क्या करें, close करें, और जैसे .env file में changes करतें, तो आ आपके समझ में आया हूँगा, तो next video में हम क्या करेंगे, pizza का model create करेंगे, और उसके बाद में data को जो हम fetch करेंगे, यह निके data को import करेंगे, और महां से fetch करेंगे, तो मैं मिलता हूँ next video.